नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ENACT Partnership के बारे में, जो कि हाल ही में काफ़ी खबरों में थी, अखबारों में काफ़ी आर्टिकल्स और एडिटोरियल्स आपने इससे रिलेटेड पढ़े होंगे। तो इस वीडियो में हम देखेंगे ENACT Partnership है क्या, कौन इसके फाउंडिंग मेंबर्स हैं, क्या इसका एम है, कैसे उसको अचीव किया जाएगा। विस्तार से हर चीज़ को कवर करेंगे। आप इस वीडियो को अंत तक देखेगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। बाकी पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, GK, geography, Science, environment, ecology की तमाम वीडियोस के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ENACT Partnership जो है ये ग्लोबल इनिशिएटिव है जिसका एम है ग्लोबल एफर्ट्स को कोऑर्डिनेट करना, यानी अलग-अलग जो भी एफर्ट्स हैं उन सारों को एक करना, उन सारों में कोऑर्डिनेशन बिठाना, सामंजस्य बिठाना। अब ये ग्लोबल एफर्ट्स किस चीज़ के लिए हैं? climatechange को रोकने के लिए। हमारे यहाँ पे climatechange हो रहा है, काफ़ी काफ़ी नेगेटिव चीज़ें हमें इसकी वजह से देखने को मिल रही हैं। इसके वजह से flashfloods हो रहे हैं, इसकी वजह से cloudburst हो रहे हैं, इसकी वजह से जो एटमॉस्फेरिक रिवर्स होती हैं उनका जो रास्ता है वो डेविएट हो रहा है। इसकी वजह से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो रही है, run away green house effect. क्या होती हैं ये सब चीज़ें? Flashfloods, cloudburst, green house effect, run away green house effect, atmospheric rivers, global warming, इन सारी चीज़ों को मैंने अलग वीडियोज़ में कवर किया है, आप उनको ज़रूर देखिएगा। जाइए मेरी प्लेलिस्ट में एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी, वहाँ पर आपको सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी। तो climatechange को रोकने के लिए, फिर इसके साथ साथ लैंड और इकोसिस्टम की जो डिग्रेडेशन हो रही है उसे रोकने के लिए और बायोडाइवर्सिटी के लॉस को रोकने के लिए ये ग्लोबल एफर्ट्स हैं। इन सारे एफर्ट्स को कोऑर्डिनेट किया जाए, इसके लिए ये ग्लोबल इनिशिएटिव है जिसका नाम है ENACT Partnership. और ये कैसे किया जाएगा? Naturebasedsolutions के साथ। हम कोई मशीनरी का यूज़ नहीं करेंगे, कोई आर्टिफिशियल चीज़ों का यूज़ नहीं करेंगे। ऑलरेडी जो चीज़ें नेचर में सॉल्यूशंस उपलब्ध हैं उन्हीं का यूज़ करके हम बायोडाइवर्सिटी लॉस को रोकेंगे, लैंड और इकोसिस्टम के डिग्रेडेशन को रोकेंगे, climatechange को रोकेंगे। इन सारों के लिए जो ग्लोबल एफर्ट्स हैं उन सारों की कोऑर्डिनेशन के लिए जो ग्लोबल इनिशिएटिव बनाया गया है उसको बोलते हैं ENACT Partnership. यहाँ पे आपने ये तीन चीज़ें ध्यान रखनी है कि किन तीन चीज़ों पर ये फोकस करेगा, climate change, land and ecosystem degradation, biodiversity loss, और सबसे इंपॉर्टेंट कि कैसे इनको रोका जाएगा naturebasedsolutions के माध्यम से। अगर हम इनके फाउंडिंग मेंबर्स की बात करें तो जर्मनी, इजिप्ट और International Union for Conservation of Nature, ये इसके फाउंडिंग मेंबर्स हैं। इन्होंने enact की शुरुआत करी। enact की फुल फॉर्म है enhancing nature based solution for an accelerated climate transformation. अब मैंने पहली स्लाइड में enact की फुल फॉर्म क्यों नहीं बताई, क्योंकि वहाँ पे मैंने आपको सबसे पहले समझाना था कि ये किन तीन चीज़ों पे काम करता है और naturebasedsolution के ऊपर काम करता है, ताकि उसको अंडरस्टैंड करने के बाद ऑटोमेटिकली आपको इसकी फुल फॉर्म याद हो जाए। यहाँ पे बात आ गई naturebasedsolution की, यहाँ पे बात आ गई क्लाइमेट ट्रांसफॉर्मेशन की। तो क्या फुल फॉर्म है, ध्यान रखिएगा, enhancing nature based solutions for an accelerated climate transformation. इसकी शुरुआत कब हुई थी? कोप 27 में हुई थी, जो कि दिसंबर 2022 में हुआ था, शर्म अल शेख इजिप्ट में, जिसकी बैठक, जिसकी मीटिंग हुई थी। तो कोप 27 जो कि इजिप्ट के शर्म अल शेख में हुआ था दिसंबर 2022 में, वहाँ पे enact की स्थापना हुई, enhancing nature based solution for an accelerated climate transformation, founding members Germany, Egypt, International Union for Conservation of Nature. इसके साथ साथ और भी कुछ देश हैं जो इसके फाउंडिंग मेंबर्स हैं, जैसे Canada, European Union, Spain, Malawi, Norway, South Korea, Japan, Slovenia, इनको भी फाउंडिंग मेंबर माना जाता है इस पार्टनरशिप का। अब यहाँ पर बात आई नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस की, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है वर्किंग विद और फॉर नेचर। हम नेचर के साथ मिल के काम करें या फिर हम नेचर के लिए काम करें, working with and for nature, लेकिन रैदर देन अगेंस्ट नेचर। हम नेचर के साथ मिल के काम करें, हम नेचर के लिए काम करें, लेकिन हम नेचर के खिलाफ काम ना करें। ये बेसिक मतलब हुआ किसका, नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस का। अब ये क्रिटिकल है क्लाइमेट के लिए, बायोडाइवर्सिटी के लिए, लैंड रिस्टोरेशन के लिए कि हम इस प्रकार के स्टेप्स उठाएँ जो कि नेचर के लिए या नेचर के साथ मिलके हों, ना कि नेचर के खिलाफ हों। और ये इम्पॉर्टेंट है हमारे ह्यूमन वेलबींग के लिए भी। तो ये होता है नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस का मतलब। यहाँ पे ये एक बात कही गई कि यहाँ पे ये जो ग्लोबल टेम्परेचर है, लिमिट वार्निंग है यहाँ पे 1.5 डिग्री सेल्सियस की, और फेज़ आउट करना है हमने फोसिल फ्यूल्स को, including oil and gas, obviously मतलब इनके यूज़ को। और हमने ट्रांजिशन को एम्ब्रेस करना है। किस प्रकार के ट्रांजिशन को एम्ब्रेस करना है? ताकि जो क्लाइमेट रिलेटेड लॉसेज हैं उनको हम मिनिमाइज़ कर सकें, उनको हम कम कर सकें, और जो पीपल, लोगों को और नेचर को जो डैमेज हो रहा है उसको हम प्रिवेंट कर सकें। नेचर को कैसा डैमेज हो रहा है आप सब जानते हैं, climatechange की वजह से कई ऐसी स्पीशीज़ विलुप्त होती जा रही हैं, कहीं पे cloudburst, कहीं पे flashfloods आ रहे हैं। ज़रूर देखिएगा इनको मेरी प्लेलिस्ट में जाके, एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी। पीपल्स को कौन कौन से खतरे हो रहे हैं भाई, पीपल्स को तो बतेरे खतरे हो रहे हैं, pollution बढ़ रहा है, न जाने हज़ारों किस्म की नई नई बीमारियां लग रही हैं। तो इसलिए इस प्रकार के जो डैमेज हो रहा है पीपल्स को, नेचर्स को, उसको कंट्रोल किया जाए और जो क्लाइमेट रिलेटेड लॉस है उसे मिनिमाइज़ किया जाए। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फंडिंग को इंक्रीज़ करना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज़ करना पड़ेगा, और जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं उनको यहाँ पे इंक्लूड करना पड़ेगा नेचर को बचाने के लिए, climatechange को रोकने के लिए। इसके साथ साथ एक इंटीग्रेटेड अप्रोच जो है climatechange को एड्रेस करने के लिए उसे भी एकोमोडेट करना पड़ेगा, एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ताकि हम climatechange को रोक सकें, climatechange को एड्रेस कर सकें, बायोडाइवर्सिटी लॉस को एड्रेस कर सकें, उसको रोक सकें, और जो ह्यूमन वेलबींग है उसके लिए हम काम कर सकें। यहाँ पे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे काम करें ताकि हमारे पास जो नेचर की देन है उसका हम भी यूज़ करें और हमारे जो आने वाले जनरेशन हैं उनके लिए भी वो चीज़ें बच जाएं। यहाँ पर स्ट्रॉन्ग इंटरनेशनल कोलैबोरेशन की ज़रूरत है, फोसिल फ्यूल इमिशन की रैपिड रिडक्शन की ज़रूरत है, जितना कम इसको हो सके उतना किया जाना चाहिए, और जो नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस हैं उनको इम्प्लीमेंट करने की यहाँ पे आवश्यकता है। सिग्निफिकेंस क्या है इसकी, देखिए नेचर बेस्ड सॉल्यूशन जो हैं उन्हें अभी ज़्यादा रिकॉग्नाइज़ किया जा रहा है, क्योंकि अगर आप नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस को एक्सेप्ट करते हो तो फोसिल फ्यूल्स को फेज़ आउट करने के लिए और फॉसिल फ्यूल इमिशंस को रैपिडली रोकने के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सिग्निफिकेंट है। enact जो है वो कोहेसिव और एक एक्शन ओरिएंटेड लीडरशिप प्रोवाइड करता है। कोहेसिव का मतलब यहाँ पे हुआ अलग अलग देश, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन मिलजुल के यहाँ पे काम कर रहे हैं और एक एक्शन ओरिएंटेड, यानी ऐसा नहीं है कि सिर्फ बड़ी बड़ी बातें बोल दी और ग्राउंड जीरो पे नहीं दिखी ना, ऐसा नहीं है, बल्कि यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन तैयार हुई तो उसको ग्राउंड जीरो पर भी ले जाने का काम हो रहा है। तो एक्शन ओरिएंटेड लीडरशिप जो है यहाँ पे ये प्रोवाइड कर रहा है enact, ताकि जो मैसिव पोटेंशियल है, क्योंकि हमने बात करी naturebasedsolutions की, तो नेचर में जो मैसिव पोटेंशियल है उसको एक्सेप्ट किया जाए, उसको टैप किया जाए, उसका यूज़ किया जाए और जो क्लाइमेट इमरजेंसी है उसे एड्रेस किया जाए और जितने भी नेगेटिव इम्पैक्ट्स हमें देखने को मिल रहे हैं उसको हम ख़त्म करें। एनवायरनमेंट pollution है, climatechange है, लैंड डिग्रेडेशन है, बायोडाइवर्सिटी लॉस है, इन सारों को हम कम करें, रिड्यूस करें, ख़त्म करें। किसकी मदद से? नेचर में जो ऑलरेडी पोटेंशियल है उसकी मदद से, naturebasedsolution की मदद से। अब देखिए ENACT Partnership को फर्दर ऑपरेशनलाइज करने के लिए कुछ जगहें हैं जहाँ पे हमें एफर्ट्स की ज़रूरत है, जैसे कि ये जो इनिशिएटिव है इनकी रिसोर्सिंग की ज़रूरत है, फिर पार्टनरशिप को बिल्ड करने की ज़रूरत है और इसके साथ साथ जो ग्लोबल कम्युनिकेशन है उसको लीड करने की ज़रूरत है, ताकि high integrity N B S for climate जो कि हमारी बायोडाइवर्सिटी कंसर्न्स को इंटीग्रेट कर सके, इन सब चीज़ों के लिए हमें ग्लोबल कम्युनिकेशंस की ज़रूरत है। तो ये था दोस्तों इस लेक्चर का एनालिसिस। यहाँ पे हमने देखा ENACT Partnership है क्या, कब इसको लॉन्च किया गया, क्यों इसको लॉन्च किया गया, इसका एम क्या है और इसकी सिग्निफिकेंस क्या है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मैंने कोशिश करी है कि 360 डिग्री पे हर एक पॉइंट ऑफ व्यू जो आपके एग्जामिनेशन के लिए ज़रूरी है उसको मैं यहाँ पे कवर करूँ। अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, अगर कोई कमी लगी हो तो भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम चाहते हैं कि आप हमें हमारी कमियाँ गिनाएँ ताकि हम अपने आप को इम्प्रूव कर सकें और अच्छे से अच्छा कंटेंट आप तक ला सकें। बाकी पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, GK, geography, Science, environment, ecology की तमाम वीडियोज़ के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। जिन वीडियोज़ के बारे में मैंने आपको बताया है उन सारी वीडियोज़ को आप मेरी प्लेलिस्ट एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी में जाके देख सकते हैं। बाकी GK CurrentAffairs और GK Tricks के ऐसी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।